26 जन्वरी एदोस, यानि तारीख वो की जब भारत पा गया अपनी गुमसुदा दौलत हम जमाने में बरियाब हुए, हम पने मक्सद में कामियाब हुए आखिर हमने बदली तकदीरें, तोड़कर गुलामी की जन्जीरें अपनी कोशिस से परामन हुए, सारी दुनिया में सर बुलन्द हुए खुस हुए साद कहे जाने लगे, हम भी आज़ाद कहे जाने लगे मुल्क में आया दौरे जमूरी, हो गई दूर सारी मجबूरी जो ना कर पाए आज करने लगे हम ही मिलजुल के राज करने लगे कहू क्या अपने रहबरों की बाद दिन को दिन समझे वो ना राद को राद जो भी कर सकते थे वो करके रहे क्यों मुकदर ना फिर सवार के रहे हमको आजादी आज है हासिल अब हमें सब पे फर्ज ए आदिल उसकी अजमत सदा रहे मलहुज हर तरह हम रखे इसे महभुज इस पे कोई भी आज आने ना पाए जान जाए मगर ये जाने ना पाए जान जाए मगर ये जाने ना पाए अस्सानाम अलेकुम और रभ्मत उल्लाही वबरकातों आजना अपरा मंतर्ने माना पी उपस्तीत आजना मुख्य मेंva सृप्ले मौलाना इसमाईल बतेल साहेब सैद भाई बतेल युके थी जाकिर भाई सिधाप अमेरिका थी सारा ना प्रमुख जनाब मौला ना इसमाल साइब, सारा ने डगले पगले साथ अपना सेश्णी सलाकार जहुर 22 साइब, सारा ना एडमीन खाली साइब, आप लोग लड़ीला माध्यमिक अने उच्चतर माध्यमिक ना आचारिय स्री जाविद मंसूरी साइब, प्रात्मिक आप्पटंगरमा उपस्थित आवंतरित महमानों आचारियों ग्रामजानों वालीयों साराना स्थम्भ समान शिक्षक्ष्रियों अन्ने सारानो अपिना अंग समान कहने के लिए ये बात आसान बहुत है इस दोर में थोरा सा भी इमान बहुत है दुनिया की किताबों की तरफ किस लिए देखों मेरे लिए अल्ला का कुरान बहुत है जब कभी फूलों ने खुस्बों की तिजारत की है पत्ती पत्ती ने हवा से सिकायत की है यू लगा कोई इतर हवा में गुल गया है जब किसी बच्चे ने कुरान की तिलावत की है आप राजना कार्यकरमनी सर्वास कुरान पाक नी तिलावत ही करिए इतले तिलावते कुरान माते हुँ मुहम्मद से इतने आमंतित करिश कि तिलावते कुरान करें अनाजना में फिलनो आगास करें फिजसा औरन हो का से औराओगान, ऑदा डिष्रामु का फिष्रामू का उजसा औराचान, ऑजसा आवजान, ऑर बारधन, बार्धन सुल्द वेखन सौल्तुन, बारत है, इा उड़ है, और री उता उना अर्कानु Τरं सौल्ददी कने भर जरताउर पुरता पियाक नाब्द वीयाक नस्ताइई इहिना الصिरात ल्मस्तभीं सिरात लदीना अन्यब्द अलाइं गरिलमगूब यृ लो लो बस्ताइई आमिन बिस्मिल्ह इियन अलाइत इना अन्जल्लाव वी लेल दील्ड़ इयाक उन्या मा अधराक मा लेलतुलगद लेलतुल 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 ac परिंदी जानवर इंसानों हेवान उसकी खलकत है उसी को है हर एक सजदा वही सजदों का मालिक है उसी की रहमतों से ही हर बरकत बरस्ती है वो एक अल्ला निजामे हस्ती को तनहाद चलाता है उसी के अप्यार है जो वो हर दिल हम पे लुटाता है बेसा के करिम अल्ला आदुनिया नो मालिक शे अने एज आदुनिया नो निजाम चलावे शे तापरे आजना कारे करम ने अगार वधार दा पहला एक दिल ने तरो ताजा करी देना नात नो लाब लईये ते माते हो दोरंदसनी विज्यारतियों ने आमंतित करी कि ते हो नात पेश करी आवाता और ने कुछ सुमा बना वे कौन कहता है तू है रही मजूद जलजल में ते रही है मजूद साथिये मेरी तेरी अमानत है तेरे लंजे ही मेरी दुनिया सलामत है अल्लह मेरे अल्लह अल्लह मेरे अल्लह तो कुले बाना हो खुदा को ही पुकारोतृ के हर जानिब गुनाहों की है गल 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 गुनाहों से तुम्हे खुद को बचाना हो खुदा को ही पुकारो तुम मौला या मौला या मौला या मौला या मौला सुकून गल गुदाना हो खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को बचाना हो खुदा को ही पुकारो तुम जिगर को पाक रखना तुम किसी को भी बसाना मत खुदा को गर बसाना हो खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को गर बसाना हो खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को ही पुकारो तुम हमों में तूट मत जाना कभी बायू खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को ही पुकारो तुम अल्लाह मेरे अल्लाह तुकुले गल्ब पाना हो खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को ही पुकारो तुम हताए आजलत जो भी हुई है मगफिरत माँगो खुदा को गर मनाना हो खुदा को ही पुकारो तुम सुकूने कल्ब पाना हो खुदा को ही पुकारो तुम गुदारो जिन्दगी महमूद रब की बंदगी में तुम अगर जन्नत को पाना हो खुदा को ही पुकारो तुम मौला या मौला मौला या मौला सुकूने कल्ब पाना हो खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को ही पुकारो तुम खुदा को ही पुकारो तुम आभार देश का प्रतीक है ये हर हिंदुस्तान की के नंदीक है ये हर डर भुला देता है एक जोश जगा देता है सुरस्ता नारंगी तेज है इसमें सांती का सफेज संदेज है इसमें इसमें खुसियों की हर्याली है ये चक्रवती चक्रधारी है वो पसलों सा लहराता है वो हर हुचाई से उपर जाता है एक बच्चे से भोला है ये वक्त परने पर दहकता सोला है ये मित्रों का मीत है ये हर बुराई पर जीद है ये जीने का अंदाज है ये अपनी माटी का एहसास है ये तो चालो हवे आपने आज आपरा तिरंगा ने पिरावी ने आपरा देशनी परंपरा ने आगरवधार ये माटे हुआजना कार्यकरम बाद ध्वज रक्षक तरिके पोता नी फरज आपना दोड़न नव बमा अप्यास करता रेहान मास्टर ने अनुरोद करी के ध्वज आरोहन नी वीदी ने सरुवाद करें के खड़े हो एक साथ साजान हूँगे सा अउदा एक साथ विष्वाद के वीष्वाद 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 के वीष् आप जनाब मारी सथे चालो एक साथ सलमियां दो चल जल दितरंगा तव शुब नामे जागे तव शुब आशिश मांगे गाहे तव जय गाथा जानगर मंगल दायक जय हे भारत भाक्य विधाता जय है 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 जय य्कु जिनले हैं जिनले इनले हैं जिनले हैं जिनले हैं दिजो दिए लिए लिए लुड़ी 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 लु इस्टा वाच, इस्टा व्याच, इस्टा व्याच, इस्टा व्यच, इक साथ प्यदहेके बैद्ज़ा आब हाथ सुद्रोचार करनार अहमत इम्रान लुलाद ने तेना काका तरसी अरितो रुपियानों इना जजा करना चलो आज फिर से खुद गो जगा देहे आज अनुशासन का दंडा फिर घुमा दे है चलो याद करें उन संदुसुर वीरों को कुर्बानी जिनके कारण हम लोग दंद्र मना पाते है आज ना बंचो तिर्मा प्रजै सत्ताक दीन निमी ते आपरा प्रसंड न अनुरू प्रसंगिक उत्बोधन माते अनुशारा ना प्रसंगिक उत्बोधना आचारिया हनित साहिब ने आमन देत करिश बिस्मिल्लाहिर्ख्मानिर्रहीम शहीदोन सपनु जारे साकार थयो हिंदुस्तान क्यारे आजाज थयो आओ याद करी सलाम करिये ते वीरों ने चेना कारा में भारत गरतन प्रठयू अस्सलाम उलेकुम वराहमसुल्लाहिव बरकातु आदमी सोनेरी सबमा उपस थी त्रश्टी मंदना प्रमूग के जमनी छत्रचाया हेतर आविसार परिसर आविसार संकूल फुली भाली रह यूजे एवा आधना समारम ना प्रमूग मौलाना इसमाईल सहे त्रश्टी मंदना तमाम सदश्य स्रियो बाहर दी पटड़ेला मौगेरा महमानो प्रिया गाम जनो मारी सामें बेठेला भारत ना उद्वर भविस्य ना भोलकाओ अब भारत नो भविस्य ने गर्णार समाज ने कौम नो गर्णार तताया पोटा ना गनान रूपी सरिता नो डोड वहरावता मारा सनमान नी ये सिक्सत में तो सिक्सिका बेहनो आपने सवने खबर होवी जोईए एक्सो पतास नी बसो वर्ष नी गुलामी नी जन्जीरो मा जक्रिया बाद पंदर नी ऑगस्ट उक्रिश्व सूर्टालिस नी मध्यरात रिये अंग्रेद गुलाओनी गुलामी मा थी आपरे स्वतंत्र ख़या इतले कि आपने आज़ादी मड़ी जारे आपने आज़ादी मड़ी जारे अंग्रेद वो या देश ने संपूर तूसी लिडेलो हतो इवन के हलक या देश मा टाकडी सुद्धा अपड़े बनावी सकता नो हटा एवी हलत मा देश ने वा मुकी ने लोको चालिया गया आजाद तो ठयो देश एक तरब खुख खुसी नी वाध हती परन्टो डेश की सामें त्रोन महुटवना प्रस्नों त्रोन पड़कारों हटा पहलो मुटव प्रस्न ये हटो कि अंग्रेज गोरावे हिंडू मुस्लिम भाईयों नामे हिंडूस्तान पाकिस्तान ना बटवारा करी ने देश ना लोकों ने लड़ता मुखे ने छोड़ी ने चालिया गया अन्डेवख ने पाकिस्तान थी आवेला अपना हिंडूस्तान ना भाईयों ने समावानों मुटव प्रश्ना हटो बीजो प्रश्ना देश मां पांसो ने बासच जेटला देशी नाना मोटा रजवाराओने एक कडी ने एक अखंड भारत नी रचना कर ली अन्डेश नी सामे हतो के देश नी प्रजाने संतोस कारत एवो देश नू सू यवस्थिक संचालन चाले ये माटा देश ना निटी मियन हो और देश ना काईदा कानून बनाऊ या बारू एक बंदारा हो जई अने इतला माते जुदी जुदी कौम, जुदा जुदा धर्म, जुदी जुदी लिंग, अने जुदा जुदा प्रजेश ना व्यक्तियो, राजकिय पक्सो ना व्यक्तियो, विभिन्दक्षेत्रा ना तज़त्न विद्वान व्यक्तियो ने पसंद करिने एक बंदारान इना खर्दा समीद इना अज्यक्स तरीके देशना एक विद्वान दिल के तरश्टी वारा डॉक्तर बाबा साहिब अम्बेच करने पसंद करवा माविया। बानुटर उठ्वान देशने शुबड करवा माथुँ। भारत देशनु आ शुन्दर, उठ्वान अने लेखीर स्वरुपनू मोटमा मोटु बंदानाँ आजे पन विश्वना तमाम देशोना बंदानां एक अडि हम छे। या अपरामात्य गरवन इवाज जे। विश्वन जान्यारी ओकिसोने पचास ना दिवस से आपरा बंदारा अमल मा आवियों। जार्थी आपरो देश गनतंत्र रास्तर बन्यों। अने इतला माते 26 मी जान्यारी ने दर वर्षे आपरे गनतंत्र दिवस तरीके अट्रो प्रजासत्ताक दीन तरीके उजविये छे। मित्रो अ देश ने आजादी अपावा माते गनतंत्र बनावा माते देश ना अनेक नामी अनामी शुरूए ओतना फ्राणोंी परवा करिया विना महान बलिदानों आपिया। आजे ए आपना पुर्वजो आपना पुर्खाओं ने बलीदान अने कुर्बानिनों पडिराम छे के आजे आपने आजाद हिंदुस्तान ने हवा लई रही आजे आजे आपने ए सुर्वीरों ने डिल्थी याद करी हमने सरड़ांज ले आपिये ए महान सहीदों ने याद करी हमने सलाम करिये पोटा ना लोही थी सीची आ जमीन ए बहादरों ने मारा डिल्थी सलाम परंटु मित्रो आजे पंचो तेर थी सितो तेर वर्स ना वहा ना वही गया देशनी आजादी ने परंटु आजे पंच देश मा गड़ी भी बेकारी अगनान्ता निरक्सर्टा अंसर्ड़ा तथा देशनी अंदर प्रस्ताचार चरम सिमाए फूल्यों फाल्यों जे ए वोँटी डूखनी वाच आजे डेश अने डेशनी साथे गड़्तारी करना नकल खोड़ो नकली चीजवस्तो नकली बियारानो नकली पोलिस अधिकारियो नकली टोलना का जकात वाड़ा नकली विजिलन्स ओफिसरो नकली बिर्टेर सर्टिफिकेत बनवबारो अने विकाव मीध्यावनों राफणो हमा सीं हिरी निरने परिष्थिती है टाँ डे ऒसे परिष्थिती केविस हैं है इंहां देशेटनों भविश्यवीं है कि अैसे जो अध्रा लावा हुआ इस सतले हम उद्द शीखले आ क्शीखल श्रीकरावा हुआ देशने आपने विश्व कुरू बनावो है, तो तेना फक्त ने फक्त एकज रस्तों से, एकज मार भीचे, एकज विकल्प से, आने तेश है एजुकेशन, शिक्सन, जो आपने सारा मा सारो शिक्सन फ्राक्त करी सु, उट्टम मा उट्टम आपने नभी स्लासलम ना अखलाग है तो इंशादला इटेश न प्रगति मा आऊ देश चरम सीमा उट्टम शार करें एमा आपने शञा अपने लोड गर्धुम पर लागी जैस्फू मासाइद साचो धर्मच है देशनो बस जीवो औने मरो देशना नाम पर अंडे न पुछो जमाने को क्या कहानी क्या हमारी कहानी है न पुछो जमाने को क्या हमारी कहानी है हमारी पहसान तो सिर्फ ये है कि हम सिर्फ हिंदुस्तानी है जय हिन, जय बारत, अस्सलाम वालेकुम मैंने गली मोहले में काफी वक्त गुजा रहा है पर सुनो, उनके लिए अब मेरा कफन का ही एक सहारा है कहने को तो मुझे पहला हक तुमारा है पर माफ करना एक पोजी को अंच में सिर्फ उसका वतन प्यारा है तुम अपने माथे से सिंदूर को मत हटाना क्योंकि मैं मरा नहीं सिर्फ सहीर हुआ हूँ तुमारे दिल में अभी भी जिन्दा हूँ माफ करना तुमें मैंने एक किस्ता नहीं बताया था जब मैं चोदा साल का था तभी से मैंने देश की मिट्टी से इसक जदाया था तुम फिक्र मत करना मैं तुम्हारे साथ हूँ उस तिरंगे को देखना जब मैं याद आओं क्योंकि मैं उसमें अभी भी बाबाद हूँ मैं मिट्टी की कीमत जानता हूँ इसलिए तुम्हारे अउलावा उसे भी जान मानता हूँ आहता एक शईनिक ना एना परिवार जनों माँते अन्टीम संदेज आज नानी उमर छे जायरे देल मा ताची देल पólक्ती भरवानी होई छे पोताना बतन पोतानी मात्रू भुमी मांते कnis परकरी जवानी भावना जगाववानी हो छे आ बारकों मा साची देश प्रेम भक्ती जगावानी छे अन्ने तेने प्रोष्णा हन आपवानों छे माटे शकिल बदियानी ध्वारा लिखीत नौसाद अली ध्वारा संगितना तरंगों मा फिरोवेल देश भक्तीली भरेर गिजलाई ने आपनी समख्ष प्रस्तोत ठाई रहा छे अंग्रेजी माध्यम ना केजी ना विद्याजियो जे कितना बोल छे नन्ना मुन्ना राही हूँ नन्ना मुन्ना राही हूँ देश कत्य पाही हूँ बोलो मेरे संग जैहिम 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 नन्ना मुन्ना राही हूँ देश कत्य पाही हूँ बोलो मेरे संग जैहिम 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 रास्ते में जलो वाना डर डर के चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के मर्स से पहले न लूँगा कही जम आगे ही आगे बढ़ांगा पड़ांगो दैने बाई दैने बाई दैने बाई नंगा मुझा रादे मुझे देश का सिपादे मुझे पुला मेरे संद चैहिन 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 रूम में करती नम पहां उंगा जहां हरे हरे किस लहराएंगे वहां घरती से पाके न पाईगे जैदं आगे भी आगे बढ़ांगा पेदं दैनी पाई, दैनी पाई, समाना मुना रादी हूँ, देश का सिद्वादी हूँ, बुलो मेरे पस दैहिंदे, दैहिंदे, दैहिंदे अड़ाओं के देश का सहरा बनूँगा, दुनिया सी आपकों बजारा बनूँगा दतो ना उचाती रणा परचंग, आगे दी, आगे बढ़ाओं बगदंग, दैनी पाई, दैनी पाई, दैनी पाई, समाना मुना रादी हूँ, देश का सिद्वादी हूँ, बुलो मेरे पस दैहिंदे, दैहिंदे खुब सरस, if I find the constitution being misused, I shall be the first to burn it. आगे वो हदू आपना भारतिय बंदारण ना घरवईया, डौक्तर पियार आमबेद करनू, आजना भारतमा आपने क्याक ने क्याक भारतिय बंदारण नो खोटो पाईदो उठावता लोकों ने जोता जरिये जे, दी दोस मानत, भलेते भणेलो हूँ के अपण हूँ, पर अपनतों काला कोट वारा न्याईनी देवीना रख्षकोज सामन्य प्रजाने भख्षी जाएछे, अने तेनो एक मातर कारन छे के आपने आपरा पोतानाज बंदारण ने जानता है, माटे एते लोकों आपने छेतरी जाएछे, आजनो प्रजासत्ताक दिवस ए आपना प्रजु जानकारी आप एक मातर है, मातर प्रजु जानकारी आप एक मातर है। जानकार धा ने झालम आपने प्रजु जानकारी का यह बंदा प्रजु जाएटानागा आप एक लुप निए अ है ते प्रहूत को ये ग। वे वारे भी रख ये रहाराख। में में इस काहिए। है को 20 जनुर जार्यार कि अक्षब को सावा ह। अ लिवे बेह। व्यूश एक के प्राफ्याने प्राफ के व। लिवका रहार टौटिए के लिवे। इस दुटेकी डिलिजन को मीघविव बिल्स पर दिस्ता कर नचे टीक चाह का प्रॉडे खर्डी दिस्ताटाइ को लिए जिस्ता कर दोगूदाब दूज इस दिफ दुटान दूट प्रॉस्ताइफ ज तुटेफ जैव चे वाट लिस्ताइब ऑन्यकलbn सब्नाधि टुटेका caste, period, relation, language and have a nice जियर ही, Allah हाल आपिर यह अपनी झमी एक है अपना गगन, एक ही है अपना जहाँ, एक ही है अपना वतन अपने सभी सुख एक है, अपने सभी गम एक है, आवाद तो हम एक है यह वक्त खोने का नहीं, यह वक्त सोने का नहीं जागों वतन खत्रे में हैं, सारा चमन खत्रे में हैं पूलों के चेहरे दर्द हैं, दुलपे पजा की गर्द है उम्दा हुआ तूफान हैं, घर की हिपासत पर्द हैं बेदार हो बेदार हो, आमदाए पेकार हो आवाज दो हम एक हैं ये हैं हिमाला की जमी, ताजो अजन्ता की जमी, संगम हमारी साने हैं, चिछोर अपनी साने हैं, बुलमर का मेंका चमन, जमुना का तड़ को बुल का बन, गंगा के धारे अपने हैं, ये सब हमारे अपने हैं, कहदो की दुस्मन नजर उठे न बुलते इदर, कहदो की हम केहदो कि हम तैयार है आवाज दो हम एक हैं उठो जवाने वतन बांदे हुए सरसे कपन गंगा ओ जमन की और से पंजाब के दिल से उठो सतलज के साहिल से उठो बंगाल से गुजरात से कस्मीर के बागात से नेपा से राजस्थान से खुलखल के हिंदुस्तान से आवाज दो हम एक हैं हम एक हैं हम एक हैं आ नजम आजादी मरिया पेला जानिसार अक्सर जी ये बदा हिंदुस्तानियों ने एक करवा और एक थरी लर्वा प्रोस्थाहिद करवा माटे लखे दिग आजादी खाली बे के तोड़ना अंदोलन करवा थी के बे के तोड़ना फांसी चरवा थी के बे के तोड़ना सहिद थवाती मरी नथी एना माटे बदा एक थवू परशे अने आज जादपात दर्मनी दिवारों कोडवी परशे आज मुद्धा पर गांधी जी द्वारा निर्मित अने दिगज गीत कार सुखविंदर सिंग द्वारा गवाई दिवारे गीत आप्तावनी समक्त प्रस्तूत करवा वो अंग्रेजी माधियम ना दोड़न एक ना वित्यार्थियों ने आमंत्रित करिश कर दोड़न है मेलड जाना आ एला कुबेल तुछिंगारी उसे जन्मैं तक रह जाना हर कत तरा मोशा अल्लाशीन से प्रगें तक रह जाना तक रह जाना हम तक रह जाना पहुजा तक चुले से बाहिने वीडियो कर मगर मैं दरता हूँ नफ्रत की आग दे मगरत के चोलोते सियास्त के ताथ के कातिल सपोलों थे हवा मैं पहली अफ़ा से डरता हूँ मैं सलाब हूँ एक गुमराह से डरता हूँ मुझे दर है मेरी सरजमी को मेरे अपने उजा लेंगे खूर के मौहर से खुद को सवा रेंगे मैं मजबूर हूँ कमजोर हूँ मैं उनसे लग नहीं सकता अपनों के दरफ बलूक लेकर बढ़ नहीं सकता मैं बजबूर सकता हूँ गलत इन्जाब नहीं करते उर अधाकारी नहीं करते और बुरा वक्त जब्भी आया ने वातन पर एं वतनवालों हम अपनी जान दे देते हैं मजब गरपिड़ारी नहीं करते कर दो घुब कर आए अपिक कम एले जा लाल भासले एक कम एले जा एक कम एले जरा पसा है इक कमरी के विलाद इक गबरे में रुदा गुदावे मैंने दिन के दितार में दीवार इशायत बड़ी हो रही हंदों के में उखार में जब तक गुद गमदा जोड़े जोदो नहाँ तीवार से तो आओ अपने माई हाथ को ताए से बिलाओ तो आओ हट मढ़ो तो आओ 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 उप शेलगाँ से जोडे रहों को दफ्रतों को देशी कस उसी किरा देशूटी जूरिया लंप हो गरी सन्दने कर अपना खुद सवार है एहम तो अपनी छोड़ कर साथ मेंगे कुछ वागते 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 कुछ व मेवल घरlor के तुर झात coffee को एादी होजिषी खुर दो कि उच मारिए को एै साथ पियों जो कुर्थे जच सफच धै अगर खिलास है ओने दो जान थोड़ी है ये सब धुआ है कोई आस्मान थोड़ी है लगेगी आगर तो आएंगे घर कई जद में यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है मैं जानता हूँ के दुस्मन भी कम नहीं लेकिन हमारी तरह हतेली पे जान थोड़ी है हमारे मुह से जो निकले वही सदाकत है हमारे मुह में तुमारी दुबान थोड़ी है जो आज साहीबे मसनद है कल नहीं होगे किराएदार है जाती मकान थोड़ी है सबी का खून है सामिल यहां की मिट्टी में किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है आ मात्रू भूमी आपनी छे आ जन्म भूमी आपनी छे आ हिंदुस्तान पर हग आपरो इतलोज रेशे चिटलो बिजावनों छे भले दुन्याना कोई खुणामा आपने वत्वात करी रहया होईये बंदो आपडू वत्तन अने दिल तो हिंदुस्तान जरेशे आज विशैने अनुरूप आपनी समख पिरामित कुरूती लाइना आवी रहयाची दोरण छो ना बिजार दियो तक तक है जयाओ एक सबीदाए ये बज़ाए तक भीकषिए स्वागा घर दिल से मगर नहीं निकला घर बसा है हम्दर करने जह करे हमें ऐसे दिल का मेरा दूसा है चापन, मतलूं इंदुस्तानी सरक लाजो फीरू सी घर विर है हिंदुस्तान। मेरा दूसा है चापन, मतलूं इंदुस्तानी सरक लाजो फीरू सी घर विर है हिंदुस्तान। हमें से आते हैं हमें तरफाते हैं मैं बोच जाते हैं तो जाते हैं कि घर कब घाए तो कब घाए हिंदुस्तान। आप मेश सेदेना नमाे सामें, जाम सेदेने नहीं, इन आप में स काम आप में स काम? खब दो छपती कमरा ढुकल कम कम वेघाल झाल हुआ भाप। है हम को हुसे जाना है आगे बढ़ते जाना है हिल्दीया हाद पे जाना है आगे बढ़ते जाना है मुष्किदों कारस देने पीछे करते। आरी मेः जोना है, वागे वर जोना है, प्रता के लिच जोपदिन भाई निक दोगे मेथ। घ्ज़ दाटीस निवेलो तो इस अछना है, आगे दुना है, जiterे ख़गेलो जोले, तो अजम डिर डिले, जब डिले में से शयक दोशे, जस्ट कही कि का लाहन और सुल वेँ़को नुननननन ऑर्फखज कर दोलूंगर कई पहां धुते हम पाल सुच्च न inception। झाहां फट्च थाकर सक एंध र कर दो कि आपने दो दो खरिमादे कर दो कि दो कि हम दो खर गये की आरव नी आरव नार विखे जिनियों ने शेक्रेटरी जनाप अर्च पैलुला तर्फिवानू नुलका हो अब आर्वाज जाए गजाए लिए जया कुलाभा थैंगा में टारा कुलाभी जशेंस अचिछ अगावाद रिवाद की आपका सुनके तेरा जुलाई उनीस्तो एकति को एक वात्या पेशा यह एक एचा वात्याए जो अगर योड़ॉप और अमेरिका में बेस आया होता तो थे पहले एक बार वाक्या सुखेंगे। 13 जुलाई 1901 पर आप अमाज केल्डू छोकडियों जे गिप गाई उसेने एक और नामी मुस्लिम बाई तरफी 500 हो गई ना। 13 जुलाई 1901 को पहुत बरी तादाज में कस्मीरी श्री नगर सेंटरल जेल के सामने जमा हुए थे। वो नोजवाद अब्दुलकादी के साथ इजार यक्रेदी के लिए जमा हुए थे। जिन पे दोगरा राज में बगावत का इर्जाम लगाया था। इस दोरान नमाज का वक्त हुआ। इस्सिमा में से एक कस्मीरी उठा और आजान देने लगा। दोगरा शिपाईयों ने फायर दाग दिया। जिसे कस्मीरी मुसल्मान की अजान अधुरी रही। एक और कस्मीरी उठा और जहां से पहले कस्मीरी ने सहादत की वज़े से सिर्सिला तोड़ा था। उसने वही से जुड़ा। उसको भी सहीद कर दिया गया। अजान को मुकमल करने के लिए एक और उठा। हता के 25 कस्मीरी ने अजान मुकमल की और सहादत का रुठबा पाया। दुनिया इसलाम की ये एक वाहीद अजान है जिसको 22 सहादत का फकर नसीब हुआ है। 22 सहीदों का खुन बहा और अजान मुकमल हुई। तत्वर की जिये अजान जारी है और 22 अफराद पेर दर पेर सहीद हो रही है। अजान के खादिश, हग के खादिश, हग के खुदारियत के खादिश। अगर कस्मीर किसी तरफ की आफ़ता बर्रे आजम में होता तो यकीना हग के खुदारियत हासिल कर चुका होता। प्रेवाद के मोजूर से कोई बड़ा मोजूर नहीं था और इतिना बड़ा प्रेवाद कोई कश्मीरी मुसल्मान का ही रहो सकता है। दुन्या में जबर और मजाहियत के खुझरे वाकियात में ये बाईस सहीद और एक अजान सर्रेफ रिस्टरी। आहतो आजादिये हिնदुस्तानना करोरो किसाहों मा था रेतिना दाना समान लो एक नानो किस्तों, आतली साहादत तो कही नती। हिंदुस्तान नी आजादी मां मुसल्मानों गणों मोटो योगदान छे परन्तो आजे ए योगदान बत केट्टिक किताबों मां बन छे अने आपने आजादी नो स्रे गांधी, नेहरू, सरदार के सास्रीन आपिये छे कि इंदुस्तान ना उलमाँए करिये छे जे मने आपने जानता पड़ न थी आवो जे एक तेहरीक नो जेना विचे गणा कम लोकोष जाने छे तेनी तस्कीर हाथ के अलंबर्दार हिंदुस्तान ना उल्मावे करिय थी तो हुँ अंग्रे जी माधियम ना दोड़न तौर ना विध्यार्शियों ने अमस्रित करी जे तो आप सवनी समख रिष्मी रुमार तेहरीक प्रस्टूज करें असलाम अलाइक्टूम् ताहिंट आप मेगिंग इस द्रॉमा इस तो प्रिजेशन तो आल दोस ब्रेव मैं को लेट देर लाइफ तो प्रे देशन प्रेशन प्रेटिश रोल इस रोहों जमीन का वो हिस्सा जिसे हिंदुस्तान कहते हैं सारे आलम में अपनी पहचान रखता है इस प्रेशगीर के शहर नदिया और नहर अगर कुवत गयाही मिल जाए तो ऐसे वाकिया तारीक की तारीकियों से निकल कर आएंगी जिसे सुन हम हमारे अबाओं अल्दा पर फक्र करेंगे उनके लिए दुआ करेंगे उनके ज़स्पे और उनके ऐसासात पर नाज करेंगे अंग्रेशी जोन के खिलाफ आजादी के लिए जट्व जहत का एक ऐसा दोर था जिसमें बिना पसबो मिल्लत के तफर्रुक हिंदु कानी अपने फरिजाई हिप्पल वद्नी को बखुबी निबाते थे जिसमें हिंदु, मुच्लिम, सिख, इसाई, सब के सर पस एक ही जुनुल सवार था आजादी है अपने मादरे वदन को घुलामी की जंदीरों से आजाद करना किसी भी कीमत पर तहरीके चलाई गई, मनसुबा बनाए गए और हर मुम्किन कोशिश आजादी के मतवालों ने की ऐसी ही एक तहरीक जिसे शायद हम भूलते जा रहे हैं वो मनसुबा जिसका राज जब फाश हुआ, तो अंग्रेजों के पहरे तरिश गमी निगल गए जिसकी तश्कील हक के अलमदार हिंदुस्तान के इल्लवा ने की थी वो तहरीक थी रेशमी रुमाल तहरीक जिसे अंग्रेजों ने दस्ट लेटर कॉस्पिरसी कहा आईए आप सब का तालूप एक ऐसी तहरीक से करवाए जिसका जिकर बहुत सब हुआ है चलिए चलते हैं 1916 में पंजाब की शहर मुल्कान में जातुम नहीं जबने मैं किसी एक कापे भी जी हूँ यह दबा जाए वह दबा जबाओ आई बेक यह मार सीटार मुझे माफ कर दिसे पर यह साइदूर बहुत आहे मैं क्या है बेक चलिए बगाओ यह आत्मी अब्दुल्हक है यह कापूल से तपर कर रहा था और जब हमने इसे दबो जा और जब हमने इसकी ताला शिरी तो हमें यह मिला क्या मिला इस आत्मी ने अपने कोट में यह थी नेश्मी रुमाल चुपाए और यह ने पहुचाना चाहता था सर यह मैं चलिए रहा सर मैं संजर होपी शिर्ट स्लोट मैं संजर वाउ प्ला था यह नहीं सर यह काट उर्दू बशी में है इसमे लिखाए क्या लिखाए इसमे लिखाए क्या अंग्रेजी उकुमत को पर शवीर से मिताने का मनलुब अबन चुकाए एंग्रोजी मिदिस निपाए इसमे इंडिया शी लाइक जो यह भूखया नग्रेलो वो उकुमत से टक्राएंचे शी उकुमत से कभी सुराजाई डूपता इसमे की काट की जाए इसके पर ना प्यार है ना फोर्स है उस्ते टक्राएंगे फ्लादी पागर पादी में लगने के लिए तू के जाने गोरी चम्री ना तो अतियार चाहिए ना तो अजार चाहिए इस दिल में इमान के रोशनी चाहिए मैं आना पकीना मदब करेगा हमने देगा हो तीन तो तेरा कस्ते गुड़ा पलगाली बोना तकलीफ सु इस बात की है क्या मेरा दुस्मना से बता न सका ये लोह मुझा मास करते तू गवारे ना ना मैने मेरे कॉम से गटारी की ना मैने मेरे मुल से गटारी की मेरा कल को रोश्य न समाई मोखमजी की रोश्णी से बादी के अगे महीं डगमगाऊंगा मैं सुमी न हुआई वसक हुम करीज अब्दुल हक नामी एक हिंदुस्तानी को गिरफतार किया गया जिसकी कोट की लाइनिंग में रेशम के कपड़े पर लिखे तीन खत मिले जिसमें अग्रेजी हुकूमत से लड़ने के मनसुबे थे और हब्दुल हक को सलाकों के पीशे डाला गया जिसमे ज्वेल को ठाज़ें पुट्वल प्राव भाइ आप नितराकों कि लिखे किया यह से जा मेर दीं कि अथर राक या कुच्वी निये तके लिख वीजा के मेरादू्ग समनों से बाताना सबाद आज भी यजीद और मीर का देशा का गटा जिन्दा है जो मुनाफिक है और यह रूपिया है वो गटा अज़ों नवास पंजाब का वाधिर अंग्रास के तल्वे चाथने वाला इके हैं तेरी गुफना कदम गर्जी अब जोनवा किंग किंग मिजाही जो पर गुई मते काईगा अजाबी का खौब जो में अपने आखों मां संजोड़ा था वो चूर चूर कर दिया तो सुनो मेरे भाई यह चिंगागी रिस्तायक का इससे है जो गठारु दुखतावा ने भरकी ती जिसमें अंग्रेज को भुकार पेकने की कोटिस नकांगाई तो भाई उसकी बात दिल्लियों से खौल करता था ऐसा कोई तरक नहीं जिसमें हुल्यमा की लाशे न लटती हो उस चिंगार इस नहीं आख पेदा करने की कोटिस कुरू हुई हजरत अध्राइस अध्राइस सप्तावान के बाद हम पे बहुत जुलू भाई जारे अग्दूर रसित पर टॉप से मानके ओड़ा दिया गया हजरत मेरे चाजे को चुने की भाटी मेला गया और हो शहीद हो गए दो लाख लोग शहीद हुए है हजरत अध्राइस और ये खावर है एक कावान अध्राइस दो सपन उल्ले मा अजादी करिये सहीद हो गए एड़ेट इल्ली में शार के बुल रहे है कि आपन सोल माँ को देट में फासल गई है इतना जूल मंपरी क्यों मौल भी होना क्यों उनकी नजम भागी होना है इमान वाले कब्स जुल्म से डढ़ने लगे इमान रोशनी है जुल्म अंधेरा रोशनी कभी अंधेरे से नहीं डर सकती रख अब आगे क्या करना है हालात बेहद ही नाजुक है पर नाउमीदी कुपर है जरूरत है ऐसे नौजवानों को तैयार करने की जो वतन के लिए मनने को तैयार रहे जो जुल्म के आगे जुक जाए रोशे महशर अपने रब को क्या को दिखाए दस सार देवबन में रहकर मैंने यही जाना है कि बाप इल्म से ही हम इन नौजवानों को तैयार कर सकेंगे ये नौजवान अंग्रेजों के आँखों में आँखे डाल कर अपनी अजीद आजादी के लिए आखरितास तक लड़ सके जम्यत अंसार ये वो लोग होंगे जो आवादों हखों को बुलंब करेंगे और इन जालिमों को हुकूमत की खादमे के लिए जद्यों जहद कर सकेंगे उल्मा की मुसर्सर कोशिचों ने अंग्रेजों को चाकना कर दिया था उस समझ नहीं पा रहे थे कि इनके साथ कैसे शुरूप किया जाए जम्यत अंसार पर सन 1913 की पाबंदिया आयद की गए और इसे बैन कर दिया गया मुलाना अबुल कलाम ने भी एक मदरसा दारूल इशात कायं दिया जिसमें नो जवानों को अपने बतन की आजादी के लिए अंग्रेजों की खिलाफ मजबूदी से खड़े होने के लिए तैयार किया जा रहा था मुलाना साहे बेहत खुशी हो रही है ये देख करके लोग आपके मदरसे दारूल इशात पर एतिबार कर रहे है और अपने आलाद को भेज रहे है हाँ तबारख मिया अल्ला का सुख रहे है कि हमारी को मिन से बैदार हो की दिख रही है आपने उने निन से खड़ाई दिया और हिलाल भी अलहांदुरिल्ला हम तो बस जर्याए है और हाँ हिलाल अपको जानकर कुछी होगी कि आधिला के पढ़ने की बादर 26 अधार की जादा है इस अपबार का मक्सद यही है कि हम मुसल्मानों को निन से बैदार करना और और हम कितना सहेंगे इन से क्या होगा ये तनातनी और कब तक चलेगी पिरे भाई जरा सोचिये ये पहली रखने वाले को जब बरगास करेंगी कि उनके बारे में ये लिखा जाए कि जब हुंदु वाल लग रहे थे तब हम गुपाऊंगे हम सब कफन बैंडे लड़ेंगे और ऐसे लोगों को बढ़ती करेंगे जो फिरोंगे को धुरी कटा देंगे जिस दिये चे आप ये को कर रहे हैं मौलाना अल्ला की मदस जरूर हासिल होगी इंशाल्ला ये गिरों हिंदुस्तान की जंग आजादी में ऐसा पन्ना लिखेग कि आने वाली नसले इन्हें याज रखे दी जैसा कि जबितर अंसार पर पाबंदिया लगाई गई पर पाबंदियों से मुझाहिलों के होसले कहां पर्च होने वाले थे मौलाना मैबुध हासन रह्मतुला अले और मौलाना उबदुला सिंधी ने दिली में फिर एक नई तन्जीम खड़ी कर दी इसका नाम मिल्जारतल मारिफ था इसका बस एक ही मकसब था हिंदुस्तान की आजादी 1914 में पहली जग हुई तब First World War इसमें वो दौर था जिसमें European ताकते Britain, France, Russia और दुसरी बड़ी ताकते जर्मनी खिलाफेत उस्मानिया यानि तुर्क और इकली इलाज़ाई और मालशी हुकूमत के लिए लड़ रहे थे ऐसे में एक मज़वा बनाया गया कि अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ एक फौश तयार की जाए जो अंग्रेजों को हिंदुस्तान से उखाड पेकेगी इसके लिए मन्सुबा बनना लाजमी था दोस्तों की जरुद थी जो दुश्मनों से मुकाबला करने के लिए हमारी मदद करे अफगान के कबाईल इलाके अपने बहादू लड़ाखे और जंग्जीओं की वज़़ से प्रिटिंग की गरंप में ना थे ऐसे मौलाना मेहूद हसन ने अपने नायाब मौलाना उबजला सिंदी को कावल भेजा और खुद हिजाज के लिए रवाना हुए याद रखिए हिजाज एरबियन पैनन्सुला का हिस्सा है इसमें मक्का और मदीना भी शामिल है उनके हिज्रा सिर्श इसलिये थी ताकि मुसल्मान हुकुमते और जार से हतियार से हिंदुस्तान के अंग्रेजों की खिलास मदब करें अस्टूबर 9, 1915 एकुल हिन मौलाना माफूद हसन आपसे मिलने आए उन्हें बजी हिज्रातों हिसाम के साथ ले आएए आपसे मिलकर बेहद खुशी हुई आपसे मिलने आपसे मिलना हुआ हिंद से जार काफी लंबा सफर टे करके आपस अराम करने थे जिसके गले पर घुलामी की दंदीर हो आराम तभी आएगा जब वो अपने मकसद में हासिल हो जी कैसा मकसद अंग्रेजों से मेरे मुलक की आजादी जी उसमें मैं आपकी क्या मदब कर सकता हूँ खिलाफत हिस्मानिया ने ऐसी जंगे बाजू को देखा है जो हक के लिए सलिबियों से टकराए आज हिदुस्तान की आगे बड़ी उमीद से आपको देख रही है क्या ये खिलाफत जुल्म के खिलाफ हिंदुस्तानियों का हाथ ठामेगी यही इसलामी तालीम है अधिस्तान पहुच्छ चुके हैं उनकी मुलागाथ अमीर अबिबल्ला खाल से हो चुकी है अभम्दिल्ला एक आरधी हुकूमत बनाने की तैयारी है हमें आपकी नियत पर ना ही आपके मन्सूब होपर कोई शक है हम आपके साथ हैं आप तैयारी पूरी करें अल्ला असकी मदद करें एक तरफ शैकुल हिन हिजास में तुर्की से मुहाइदा कर रहे थो तो दूसरी तरफ मौलामा उबिदला सिंधी कबाईल योगों को जोड रहे थे और एक आर्जी हुकूमत खड़ी की जा रही थी राजा महेंद्रे को इस आर्जी हुकूमत का सदर बनाया गया और ये जवाब है उन नासमझ लोगों को जो इस तहरीक को मज़ब के चश्मे से देखते हैं कि एक हिंदू राजों की सदारत में हुकूमत बरी थी और ये सिर्फ लोगों को अंग्रेजों से आजाद करने के लिए तहरीक बढ़ाई गए थी असलाब हो अलेकों मौलाना कैसे हो जुन्दा हूँ और आजाद होना चाता हूँ बोलाना क्या आप आपकी जितने ही बर्की कमाईला करिया आए हो आमीन, मार्का आपके साथ मौलाना आजाद भी है जी बिल्कुल इंते साथ मुहम्मद अली जोहर जानमाज मुराइश से जुड़े जा रहे हैं जुरूदे रख पाजियद क्या आपकी फोज है जी सही वरमाया आपने इसके कमांडर शेख उलिल मौलाना महमूर असन जो फिलाल हजाज ने है फिरंगियों के हैलाज हमारी मदद के लिए राप्ता कर तुकी है अल्ला आपको काम्याद करें तुझे यकीन है कि मुष्टो कोश खिलाएख है और अमीर आप तुल्हक्त के फिलाफ फिरंगियों के खिलाफ आपका साथ जरूर देंगे और इस तरह मुष्टो के लिए अफगानिस्तान में और शेकर मुष्टो में महमूद ने हिजाज में कहारी शुरू कर दी थी मुष्टो के लिए जर्मनी और इट्ली से भी माली इंदाद और हतियार का तवक्त बिल चुका था तारिक में ये भी आया है कि और दो ने अपने जेवर ताजरों ने अपने मुनाव़ों को ठोकर मार कर इस तारिक में इंदाद किया मौलाना उबदुला सिन्दी ने अपने खासे मादूल हक की तलब की अरेश्मी कपड़ों पर लिख कर तीज खुतूद उनके हवाले किया अब्दुलाग एक बड़े जरूरी मिशन पर तुम्हें जाना है उस्यारी तु जाना अब्दुलाग जो आवाद कर दा बेशार इस तुम्हें जाना अस्सलाम अलैकूम मौत्रम जनाव अब्दुलाईम सहाब अल्लाग का बहुत बड़ा इसान है कि अल्लाग इस अजीम मकसद के लिए हमें चुना मन्सूब और तैयारी की तफ्सीर श्यकुल इन मौनाना महमूर असल जो इस वक्त मदीन मौनवरा में मुकीम हैं मौन तक पहुचाने की जिम्मेदारी आपको देते हुए मैं आपको अल्लाग की रिफाज़त और निगेरागी में इस मुक्द्द्स पहुरीद में सामिल करता हूँ ये तीन पैवांबों को आपको पहुचाना है तो इस तरह अब्दू हस ये तीन खुचुच अपनी कोर्ट की लाइनिंग पर सिल्वाथ कर हैद्राबास इनके रवाना हुए और रासे में मुल्दान में गिरत तार हो जाते हैं दिशन 17 से 1920 मौलाना शेक अलहिन माइटा की जिल में बामुशकत कैद रहे उनने रोज साहकानों में ले जाता था रोज़ूम किये जाते थे सलियों को गरम करके उन्हें मारा और अर जलाया जाता था और उन्हें अंग्रेज ये कहते थे कि उन्हें हक में फत्वा जारी करो सारे जुम सहने के बावजूद शेकुलहिन ने फत्वा जारी ना किया फिर 1920 में वो हिंदुस्तान आए तो बंबई की बंदरगाप पर गांदी जी और सेकुलोगों ने उनका इस्तबाल किया वस्त का तकाज़ा ये भी था कि अब लड़ाई अहेंसा के रासे पर चल कर ही की जाए शेकुलहिन ने मुसल्मानों को गांदी जी के साथ नौन कॉपरेशन मूमन में साथ देनी की अपिल की पत्वेजारी किये गए कि मुसल्मान कॉंग्रेज के साथ नौन कॉपरेशन मुमण में शरीक हो तारीक के इस हिस्से को आप तक पहुचा कर हम खराजे अकीदत पेश कर रहे हैं हर उस शक्स को हर उस जावास को किसने हिंदुस्तान को आजाद करने के लिए जद्द जहद की आजादी के पचपन साव बाद हमें चाहिए कि उन्हें कुर्बानियों को फारमोश ना करे अंग्रेजों के तरह हम अपने ही लोगों पर जिल्म ना करें उन्हें जलील ना करें और ना ही ये हमारा इसलाम सिखाता है हम दुनिया के जिस भी कोने में रहे मिल जुलकर मुल्क की तरक्की और बहा के लिए काम करें हम हग के निशा है दुनिया में बातिल को गिरा कर दम लेंगे जो सीने दुश्मन चाफ करें बातिल को मिटा कर खाफ करें ये रोज सक इस साथ पात करें वो जर्फ लगा कर दम लेंगे अर बाद हुदू मच्छे कह दो ये अजम किया है हम सबने जो हग के मुकाबिल आएगा हम उसको मिटा कर दम लेंगे ये बात आया है दुनिया पर हम भूल भी है कलवार भी ये बज में जहां महकाएंगे या खों में नहा कर दम लेंगे जिस खोन शहीदा से अब तक बुलरंग हुई है ये सरजमी उस खोन के गत्र कट्रे से तूपार उठाकर दम लेंगे इस डेश के जर्रे जर्रे को हम अपने खोन से सीचेंगे अल्लह जिकत्थम के ज़र्थी को गुलजार बनाकर दम लेंगे उचले ज़ाना सराश कूल सराश एक मुस्लिम बाई तरफ थी 500 रुपया, अमजद बाई तरफ थी 500 रुपया, मौलाना साकिर साथ तरफ थी दरेक विज़ा थी होने 100-100 रुपया, आम 400 रुपया, तथा कार्यकरम मा भाग लेवा वारा तमाम विज़ा थी हो मा ते एक राजर या फेमेली तरफ थी 1000 रुपया वोकर पुड़शकार मारेचे तमाम महमानों सारा परिवार आबार यक्त करेचे अल्लाह पात एमी रोजी मा बरकता पे एक दुआओं साथे आबार जलिया वाला बार में लगा इंकलाब का नारा था जो सहीद हुआ वो हिंदुस्तानी खुन हमारा था वो खुष्यों का मेला ही सबका काल हो गया अच्छे बुड़े औरत के खुन से मिट्टी लाल हो गया मुश्टिल की ये घरी थी आई देश में सहाब लोगों का तो बज से बजदर हाल हो गया गादी नेहरू और सब के सब सन हो गये जल्यावाला बाग से भाग बगत सी उत्पन हो गये निहत्थों पे वार किया बृतीस कुटे कायने सो लासो पचास गोलिया चलाई थी उस दायर में छे हफ़ते के बच्चे को भी उसने मारा था ये करके उसने वीरों को ललका रा था खुन सभी मिट्टी पर गिरने वाले आसू हमारे थे जो सहीर हुआ वो हिंदुस्तानी खुन हमारा था तेरा अपरे उग्रिस्तों उग्रिस्तना रोज पंजाबना अम्रिस्सर्ग थी स्वर्ण मंदीर थी थोड़ी कुरावे जल्यावाला भाग माठहेल ए हत्याकान के जेने मानवता ने हच मचावी दीदी हदी एक कायर डायर के जेने वृत की सोरो पारको के श्रियों नी लाज राखवानी राजपर राख्यावीना अंदा जून गोरी पार करावीने नीर्दोस अने नी हत्यार तोंड सो ओगरहे सी लोकों ने जान लिदिया दी ते हत्याकान पर आधारिन ना तक आपनी समक प्रश्टूत करवा उप्रात्मिक विभाग ना विज्याजियों ने आमत्रित करिश सुनो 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 सभी लोग घ्यान से सुनो अंग्ले तरकार के आदेश पर पंजाब के सभी लोगों को ये खबर दी जा रही है कि आज से साजार रंजंता पर बोले तक लागू किया जाता है जिसके टाहत अंग्ले तरकार किसी भी व्यक्ति को कानून का इरोड करने पर जेल में डाल सकती है और उसकी गिरफ्टारी का पारज लोगों को बटाने में मजबूर नहीं होगी इन लोगों की इतनी हिम्मत कि हमाए जैस में आकर हमारी ही मिठी में हमारी ही लगों कर राख करूँगे हम इसा होदे नहीं देंगे अब इबुल सही कहा का के यह अग्रेट हम बैद वासे उमटों मर्डास ही नहीं होटे है हम इने ख़दे देंगे तुम खाए मर्दों से तो कुछ नहीं होगा उस उसे कायरों की तरह छुपपे कर हम और तो भी रख्शा करोगे अब हम पीछे नहीं आड़ेंगे इन अंग्रेजों को इसे किलाफ खदेर के ही रहेंगे हाँ बिल्गूत ही इनकलाव जिन्दाबाद इनकलाव जिन्दाबाद इनकलाव जिन्दाबाद अरे यह मैंने क्या सुन लिया मैं पीछा के इस बात को जिन्दाब को बतादा हू नकलाव जिन्दाबाद जिन्दाबा इस जचाँ बिल्गूत what's such a big matter, what is it? sir, is who you are saying that the royal act can review in Jaliawalabagh one big issue in Jaliawalabagh one big issue about the night sir, he says people in a huge mass are going to protest against the royal act in Jaliawalabagh insane are these people they will pay for it with their lives इन कलोव जिन बाद जिन बाद जिन बाद इन कलोव बाईयों और मेहनों क्या आप सबको मालूम है हम यहां क्यों इकटा हुए है हम यहां इस्ट्रोएट एट के खिलाब विरोध कर रहे हैं क्या आप सबको मालूम है कि इस रोएट एट के दहट हम भाद वासियों को ये अंग्रे सर्कार आराम से काल कोठी में बंद कर देगी हम ऐसे होने नहीं देंगे नहीं होने देंगे नहीं होने देंगे जब तक हम अंग्रेजों को भारत से नहीं दिका लेंगे तब तक कोई भी वाश्या की नहीं बनाएंगे अच्छा को तुम सब लोग हमारा उरत खरता है बाच जाए आँ से वेना इसका अंजान बहुत ही बुड़ा होगा हम नहीं जाएंगे तुम लोग जाओगे हमें नहीं तुमको भारत से भागने होगा ये जमी हमारी ये दर्टी हमारी ये खेथ हमारे अभी थोड़ी देर पहले हमारी को से लहरा रही थी लेकिन तिन अंग्रेजों के कहा है हमारी साही मस्रा बरबाद हो गई अंग्रेजों, तुमारे इस अतिया जाश अभर नहीं रहेंगे, अभर मिस्काबना लेकर रहेंगे, हम आजा नहीं पाएंगे. अंग्रीज श्व़िव, और महां रहें जाजए. एस पाइंगे. ओंग्रीज श्रेजा, वापन जाओ. शोड़िई सेलके साम्राब ड्सात ड्सकिन! पार पाल। अजय को जाएगा एक कमारों गे तो हजार पेडा हो जाएंगे यह अग्रेश आगा हमको अपने प्रेश जुदी समझती है वो चाहती है वो जो भी कहे हम उनकी बात माने हम ऐसे होड़े नहीं देंगे अगर को पह्ति किसाओ अध कर अजूरे जैंगे इंगलाव जीनदेबर इंगला सिंद्राबाद, इंगला सिंद्राबाद कर देजद्राइ, लुब्स παर लिएक्रोग्ग काta, बजय quieresने स्थाला के शनातर्स, नडे ख्शोग से काунे, बजय के शनातर्स जिएक्रोग्एध के शनातर्स, बढ़ 수 Bei खनातर्स, उनातर्स, लुब्स्गलाद, उनातर्स, आ. कर दिल में भी बोलू देगा, मैं किस आउख दीगा हुस्ता हूँ जब दिल में लगेगी आग, तो सासन चाह बोलू देगा मैं जलिया वारा बाग्सा दिस्ता हूँ अते उंता लड़े जंग वीरो की तरह, जब खून खोल पोलाद हुआ मरते दम तक दटे रहे वो, सभी तो देश आजाद हुआ अपरा भारत देश नी आजादिमा युग्दाथ हापे प्रातिकारियों और अंदोलन बादियों नो एक पात्रिया भी नहीं करवा अगरेजी माधियमना दोरर बेना विद्यान की ओने आमतित करेश मधिया अबत प्रात्रियों नहीं खार बादियों काहिए प्रेवरी खौफ से भागे फिरन गी चोड़ गए मैदान चीर के दुस्मन की चाती को जिसमें किया हैलाद मेरे भारत के टकराना केल नहीं आता यह टीपू का देश इसका नाम है अदुस्तार जो भारत की चोन है वो टीपू सुल्तान है मारे भार अवेश्या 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 कनता है पहती को hobby साकही पतर चलते थे भौशार थे प्रद्धा से वो शार सिद सा दिन का पेथर भरतर हो जर्द उनका हम तार공 आँ प्रद्धा नहीं का आँ यह था झोटाटा ता और सरब उनकी चालर तुबले से पदले से थे बुच्छ से जीना तारदे आई तक पहेंगी था I am मुवान्दा सर्फ चंज्वाजी I was born on second of the 1869 इंगुजा I am दुपावदा अदेने रिपाग्वाजी पापू Satyagra, Alinzha, these are the most important principles of Malay I also started the dream of my beautiful woman was waiting in here Many people plant this, but few of them get fruit to succeed in your mission You must have single-minded, devotant to your children I am your girl, yes, I am dressed like Malana Mui Kalamhazad He was born on 11th, 9th, 18th, 18th He was the first educated minister of independent India I am your girl, I am your girl, I am your girl Music Hiya अमारे की तारीक है जो इते हास के पन्नों पर गुम हो चुकी है मैं भारत की वो बेटी हूँ जिसने अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा कर अंग्रेजी हुकूमत की जड़े काट थी अंग्रेज हमारी आजाजी की एहमियत को क्या समझे उन्हें ना हमारी जबाद समझ आती है ना हमारी तहजीब अग्रेज नहीं जानते लाजुक दिखने वाली कलाईया कितनी खूम्सूर्थी से करवा चला सकती है शाम ओदेगा मैं विधर दोड़े करें बाग बाग रे बाग पिरंगी बाग बाग रे बाग पिरंगी जानी की रानी आ रही है धाल दिल पर हाद कर बाग रही है धाल दील पर हाद का राख पिरंगी बाग राख पिर नी तुबद बाग पर मेरे हिसा लख का रगी खंटिन виде उंध अगोप लाइब बना कि अगैली भ्णरीदी अगे पागे लेग्टी अगे लेगधि और ये अगे अगे जँ कि अगे लो ऑगे जोग भूस कहा डाक बहुता है जासी इनी अभीपा मौहमाद बूलाद कि अबना खका का अटो 255 पात्यमा तरफ न रोकर पूरस्कार मरें जजा कुन मुलावा शनुन जजा 1,000 रुप्या Пॉम्जा प्तेल तरफी रिस्मी लूमा ती चर्वर्ना विज़ात्यों होने 500 रुप्या फातेमा पटल ने रिफ्मी लूमाड तरवर्ना विज़ात्यों होने तमाम आम अद्रिज मेहमानों गोकरपु अश्कार आपी विज्ञाचोने प्रोzd्षाई इन तर अपर मेहमानों तारा पडरिवाञ आभार भ्यक्त करते। आप आब आस वतन हमारा एसे ना छोड़ पाय कोई रिष्टा हमारा एसे ना फोड़ पाय कोई दिल हमारे एक है, एक हमारी जान, हिंदुस्तान हमारा है, हम है उसकी साथ. आप सर्वनी समस्थ प्रेव गवन द्वारा लखाएं अन्ने मन्ना दे द्वारा गवाएं, पारत वासियोना दिल मा देश प्रेम लावनी उवरी तो एक सथी काबुली वाना फिल्म की भड़ी आवतो गिस्त। प्रस्तुत कर्वां हुत और बाईनी मिज्यादी हने माने हामत्रित करिश। ए मेरे प्यारे वतन, ए मेरे बिछेडे शमन, तुझे पेड़ पुरे बाँ, तु ही मेरे आर्जो, तु ही मेरे आपरो, तु ही मेरी वाँ, झाल। ए मेरे ट्यारे वतन, ए मेरे बिछेडे शमन, तु थे पेड़ पुरे बाँ, तु आर्जो, तु ए मेरे शमन, तु ही मेरे आर्जो, तु है मेरे आर्जो, कर दो को चलाम क्यों कि लूमी उसे उबादो कि सिपिया एक एर आप तरी दामन जो है उन हमा को चलाम वासा हुदा प्रविदी नंडी जी बेटी पन की यादाता है तू इतना यादाता है मुझे को उसके मुटरी पाता है तू तुछे पे दिल कुरिबाँ तू ही मेरी आरे शूँ तू ही मेरी आप रूँ तू ही मेरी आरे शूँ छोड़ कर तेरी समी को तू रहा पहुते है प्रविदी नंडी आरे शूँ तू ही मेरी आरे शूँ तू ही मेरी आरे शूँ तू रहा पहुते हैं हम जहां पे दा हुए है उस जगा पे निकल दम तूझे पे दिल कुरिबाँ तू ही मेरी आरे शूँ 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 तू ही मेरी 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 शू एमेरे प्यारी बादरी